Welcome to abhiti classes. शारीरिक शिक्षा विषय के अंतर्गत आज हम मनोरंजन recreation जो हमारा भाग है, है ना, मनोरंजन भाग को देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, मनोरंजन शब्द किस भाषा के दो शब्दों का योग है? मनोरंजन शब्द किस भाषा के दो शब्दों का योग है? है क्या? मनोरंजन यानी कि मन को आनंदित करना। मनोरंजन का तात्पर्य क्या हुआ? मन को आनंदित करना, जिसका इंग्लिश शब्द क्या है ना, recreation. Recreation मतलब होता है री, री मतलब होता है पुनः या फिर फिर से, है ना। क्रिएशन मतलब होता है निर्माण करना, क्रिएट करना, है ना। अर्थात क्या हुआ कि पुनः निर्माण करना। जो मानसिक आनंद मनुष्य में शिथिल पड़ जाते हैं कार्य करते करते, शक्ति को फिर से निर्मित करने की जो क्षमता है वही recreation कहलाती है। तो जो ये recreation बन रहा है तो वो बन रहा है किस भाषा से? लैटिन भाषा से। किस भाषा से? लैटिन भाषा से ये जो है recreation बन रहा है। अब अगला हम देखते हैं, कहा गया है कि मनोरंजन की विशेषताएं हैं। मनोरंजन की विशेषताएं हैं। तो मनोरंजन की विशेषताएं, अब क्या होता है कि मनोरंजन की जो विशेषताएं हैं, स्वेच्छा से भाग लेना, ठीक है, मनोरंजन से विशेषताएं, तो क्योंकि मनोरंजन जो है अपनी इच्छा पर निर्भर करता है, यह दबाव पर नहीं, यह किसी के द्वारा कार्य कराए जाने से नहीं, यह स्वयं की इच्छा से जो है किया जाता है मनोरंजन। शारीरिक व मानसिक तनाव में कमी, सही है कि जब भी आप मनोरंजन लेंगे तो उसमें शारीरिक और मानसिक तनाव में जो है कमी होगा, आप भूल जाओगे, आपकी तनाव खत्म हो जाएगी, है ना। किसी प्रकार की तैयारी व प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती। मनोरंजन का तात्पर्य है कि अपने दिल की सुनना, आपका जो दिल करे वैसे करना, जिस प्रकार करे वैसे करना। हमें आनंद की अनुभूति होनी चाहिए, वो कैसे भी हो, है ना। तो हम स्वयं अपने आप से जो है, जो हमें अच्छा लगता है हम वो करते हैं। तो मनोरंजन की विशेषताएं सभी हैं इसमें से, है ना, उपरोक्त सभी। खेल एक स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित क्रिया है। खेल कैसा क्रिया है? स्वैच्छिक, यानी कि हम स्वयं की इच्छा से खेलते हैं। खेल एक स्वैच्छिक है, यानी कि अपनी इच्छा के अनुसार है। आत्मकेंद्रित क्रिया है, यानी कि अपने आत्म केंद्रित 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 से जो है इसको करते हैं। यह किसने कहा है?
किसके द्वारा कहा गया है? तो स्टर्न ने इसको कहा है, स्टर्न आत्मकेंद्रित। इसके पहले भी हम पढ़ाए थे जब खेल समाजशास्त्र में, तो आपने देखा होगा कि वो आत्मकेंद्रितता के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं स्टर्न, है ना। क्या बोले थे कि खेल एक स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित क्रिया है। छोटा सा परिभाषा खेल का स्टर्न द्वारा दिया गया है। खेल की विशेषताएं हैं। खेल की विशेषताएं, खेल की विशेषताएं क्या होती हैं? अभी हमने बताया कि स्वाभाविक क्रिया है यानी स्वैच्छिक क्रिया है, शारीरिक मानसिक क्रिया है और आंतरिक लक्ष्य नहीं होता। इसमें कोई लक्ष्य नहीं होता, हमें आनंद की अनुभूति होती है, वही हमारा खेल की विशेषता है, है ना। यानी कि ये सही होगा, उपरोक्त सभी। खेल में प्रयोग होने वाले शब्द जिनका अर्थ एक हो, तो जो खेल में प्रयोग होता है ना, उसको आप चाहे प्ले कहो, चाहे स्पोर्ट्स कहो और चाहे game कहो, ठीक है ना। आप game कहो और अच्छा जो प्ले है, आप प्ले कहते हो तो जो खेल होता है उसमें मतलब कि क्या होता है कि उसमें कोई रूल नहीं होता, लेकिन game का अर्थ भी खेल ही होता है। लेकिन game क्या है, game में थोड़े से रूल्स होते हैं, यही माना जाता है। लेकिन तात्पर्य यही है कि game हो या फिर प्ले हो या फिर स्पोर्ट्स हो, इसको हम खेल के रूप में ही देखते हैं, यानी कि उपरोक्त सभी। शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद के मनोरंजन का महत्व है। इसका महत्व क्या है? शारीरिक शिक्षा में जो है ये खेलकूद में मनोरंजन का क्या महत्व है, है ना। शारीरिक शिक्षा में खेलकूद का क्या महत्व है, मनोरंजन का क्या महत्व है? तो मनोरंजन का महत्व जो है शारीरिक और मानसिक तनाव और मानसिक विकास, ये मा, मानसिक, सामाजिक और शारीरिक विकास है, ठीक है, संवेगात्मक विकास है, है ना। और अतिरिक्त ऊर्जा का सदुपयोग, इसमें क्या होता है कि जितने भी अतिरिक्त ऊर्जा होते हैं उसका हम सदुपयोग कर लेते हैं। मनोरंजन में क्या होता है, जो हमारे पास अतिरिक्त ऊर्जा होती है उसका हम सदुपयोग कर लेते हैं, किसके द्वारा? मनोरंजन के द्वारा। तात्पर्य कि ये सभी सही है। उस क्रिया या गतिविधि को क्या कहा जाता है जिसमें भाग लेकर व्यक्ति आनंद एवं खुशी प्राप्त करता है? आप खुद समझिए, झगड़ा में आपको खुशी प्राप्त होती है, अच्छा किसी किसी को प्राप्त होती है, किसी को झगड़ा करने में बहुत प्राप्त होती है आनंद, किसी को मारपीट करने में। लेकिन रियलिटी ये है कि आनंद और खुशी जो है कहाँ प्राप्त होती है? मनोरंजन से। कहाँ प्राप्त होती है? मनोरंजन से, ठीक है। मारपीट और झगड़ा भी होता है तो वो मनोरंजन वाला होता है जहाँ पे आनंद प्राप्त होता है, वो मारपीट नहीं कि जिसमें कहानी खत्म हो जाए, है ना। आगे देखते हैं, मनोरंजन की गतिविधियाँ समाज द्वारा मान्य होती हैं। मनोरंजन की गतिविधियाँ जो है समाज द्वारा मान्य होती हैं, यही सत्य है। ये क्या है? सत्य है, क्योंकि मनोरंजन की जितनी भी गतिविधियाँ होती हैं ना, वो समाज द्वारा मान्य होती हैं, ये सत्य है।
मनोरंजन के कथन एवं उद्देश्य हैं। मनोरंजन के कथन और उद्देश्य क्या हैं? देखिए, अवकाश के समय का सदुपयोग करना ही मनोरंजन है, सही बात है। अगर आपके पास समय है, आप पढ़ाई करते करते ऊब गए हैं, तो आप फिर से उसको पुनर्निर्माण, क्रिएशन करना है ना, आपको recreation करना है, तो आप जो है मैच खेलने चले जाओ। कोई भी मैच हो, cricket मैच हो या फिर vollyball या फिर football, कुछ भी हो आप, है ना, जिसमें आप मनोरंजन प्राप्त करो। प्रसन्नता एवं संतुष्टि प्राप्त करना, ये भी उद्देश्य है उसका कि आपको खुश रख सके और तनाव से मुक्ति भी हो जाएगी। तो इनमें से सभी। अगला है, मनोरंजन बिना खेल के भी हो सकता है। तो मनोरंजन है, क्या है मनोरंजन? क्या हर समय हर जगह हम जो है खेल खेलते हैं तभी हमारा मनोरंजन होता है? नहीं ना। हम अगर चौराहे पे हैं, हम स्कूल में हैं, हम घर पर हैं, हम रूम में हैं, है ना, कहीं पे भी हैं, तो हम मनोरंजन कर सकते हैं, है ना, मनोरंजन कर सकते हैं कई प्रकार से। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि हम जो है सिर्फ खेल खेलें तभी ही हमारा मनोरंजन होगा। कहने का तात्पर्य ये है कि मनोरंजन जो है खेल के बिना भी हो सकता है। यह जो है कथन क्या है? सत्य है। ठीक है, अगला देखते हैं, खेल मनोरंजन में संबंध है क्योंकि खेल मनोरंजन में संबंध है। क्यों संबंध है, क्या संबंध है, देखना यह है क्योंकि दोनों स्वैच्छिक क्रियाएं हैं। सही है कि खेल भी स्वैच्छिक क्रिया है, इसके पहले मैं बताया, और मनोरंजन भी स्वैच्छिक क्रिया है। दोनों को कर्ता स्वेच्छा से करता है। ये भी सही है कि जब भी आप खेल या फिर मनोरंजन, ये जो है जो करता होता है वो स्वेच्छा से करता है, किसी के दबाव में आकर नहीं। दोनों अवकाश के समय के सदुपयोग से संबंधित हैं। यानी अगर आपके पास खाली समय है तो उसका सदुपयोग कर सकते हैं, कैसे? मनोरंजन करके। तो इसमें से सभी सही होगा। खेल व मनोरंजन को एक मानना उचित नहीं है क्योंकि, अच्छा, खेल और मनोरंजन को एक नहीं माना जा सकता, हाँ, बल्कि इसमें कुछ जो है समानताएं हैं, लेकिन आप खेल और मनोरंजन को उचित नहीं माना जा सकता क्योंकि क्योंकि खेलों में प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है जबकि मनोरंजन में नहीं। ये सही बात कह रहा है कि अगर आप खेल खेल रहे हैं तो उसमें प्रशिक्षण की जरूरत होती है। इसके पहले मैं बताया था कि खेल में कुछ रूल होते हैं, है ना, लेकिन मनोरंजन में कोई रूल नहीं है अपने आप से। मनोरंजन बिना खेल के हो सकता है, यह भी पहले बताया गया। संभव है खेल से मनोरंजन नहीं, खेल से मनोरंजन नहीं, यानी कि जरूरी नहीं है कि जो है खेल हो तभी जो है मनोरंजन होगा, बिना खेल के भी मनोरंजन हो सकता है। लेकिन खेल से मनोरंजन नहीं हो सकता, ठीक है ना। जरूरी नहीं है कि हर खेल से मनोरंजन ही हो। खेल मनोरंजन का साधन है, मनोरंजन तो खेलों का उद्देश्य है। खेलों का जो उद्देश्य है क्या है? मनोरंजन कराना। खेलों का जो उद्देश्य है मनोरंजन, ठीक है, और खेल जो है मनोरंजन का साधन है, ये भी सत्य है, यानी कि इसमें से सभी सत्य हैं। मनोरंजन के सरकारी अभिकरण, जो सरकारी अभिकरण है ना, वो क्या क्या है मनोरंजन के, उसमें क्या क्या हो सकता है। जैसे कि एक संगीत कला अकादमी, ये मनोरंजन के सरकारी अभिकरण है। राष्ट्रीय मनोरंजन संस्था, ये भी आपके मनोरंजन सरकारी अभिकरण है। और यूथ महोत्सव जो होता है वो भी जो है मनोरंजन के सरकारी अभिकरण हैं। सभी सही है। मनोरंजन के स्वैच्छिक एवं अर्ध सरकारी अभिकरण, स्वैच्छिक और अर्ध सरकारी है ना, इनको जो है ये अपना एक संस्था बना के रखते हैं। कैसे? जैसे कि आप देखो Y M C A, young man Christian association, ठीक है, वाई डब्ल्यू सी ए हो गया है ना, या फिर जो है स्काउट गाइड देख लीजिए, स्काउट गाइड जिसमें rovers ranger, scout guide, Bulbul, cap, ये सब आते हैं, है ना, कब और बुलबुल। तो ये सब यानी कि तात्पर्य ये है कि ये सभी जो है किसके उपकरण हैं, ये जो है सरकारी अभिकरण है, स्वैच्छिक और अर्ध सरकारी, अपनी इच्छा के द्वारा बनाया गया है ये सब। मनोरंजन की व्यावसायिक एजेंसियां हैं। अब व्यावसायिक जिसमें व्यवसाय होता हो और मनोरंजन भी प्राप्त होता हो, हम लोग कहाँ से प्राप्त करते हैं? सिनेमा से प्राप्त करते हैं, प्राप्त करते हैं सिनेमा से। सर्कस में भी हमको क्या मिलता है? मनोरंजन मिलता है, लेकिन हम क्या करते हैं? पैसा देते हैं ना। प्रदर्शनियाँ जो लगती हैं वहाँ पे भी खर्च होता है, व्यवसायिक है एक प्रकार से उसको कह सकते हैं हम। तो यहाँ पे जितने भी हैं वो सब सभी व्यवसायिक एजेंसियाँ हैं मनोरंजन के। मनोरंजन से दूर होता है, मनोरंजन से क्या क्या दूर होता है? नीरसता दूर होती है, उबाईपन दूर होता है, थकावट, आप थक चुके हैं तो थोड़ा सा मनोरंजन हो जाता है। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो तो थोड़ा सा लाओ, थोड़ा सा क्या देख लेते हैं, कॉमेडी वीडियो देख लेते हैं ना, कॉमेडी टाइप के वीडियो वीडियो आप देख लोगे तो आप जो है थोड़ा सा रिलैक्स अपने आप को फील करोगे। खेल क्रिया है, खेल क्रिया है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो खेल है वो किस प्रकार की क्रिया है, तो वो जो है किस प्रकार की क्रिया है, स्वाभाविक है, सार्वभौमिक है, आत्मप्रेरक और आनंदमयी भी है, यानी कि सभी प्रकार के। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा मनोरंजन का अभिकरण है? निम्नलिखित में से कौन सा मनोरंजन का अभिकरण है?
तो मनोरंजन का अभिकरण देखिए, युवा महोत्सव जो होता है वो भी अभिकरण है। अप्पू घर, इसमें भी जो है हमें मनोरंजन प्राप्त होता है। नाटक और नृत्य हम अगर देखते हैं जो रैलियों में होता है या फिर जो है आप कहीं पे भी देख सकते हैं, कॉलेज में होता है, स्कूल में, तो यहाँ पे क्या होता है, हमें मनोरंजन प्राप्त होता है। ठीक है, इस इस प्रकार से ये सभी सही हैं। मनोरंजनात्मक गतिविधियों की प्रकृति रचनात्मक होती है, ये सत्य है या फिर असत्य है? तो सिंपल सी बात है, जो भी मनोरंजनात्मक गतिविधि हैं उनकी जो प्रकृति होगी रचनात्मक होगी। बिना रचनात्मक के हमको आनंद नहीं मिलेगा, इसका तात्पर्य यह है कि यह सत्य कहा गया है। अगला है, शिक्षण संस्थाओं में होने वाले खेल किस प्रकार के मनोरंजन हैं? यानी कि जो आप लोग स्कूल में है ना, कॉलेज में, ये सब जो वहाँ पर मनोरंजन जो प्राप्त करते हैं वो कौन से मनोरंजन के अंतर्गत आएंगे? वो आएंगे संस्थागत मनोरंजन। कौन से मनोरंजन के अंतर्गत? संस्थागत मनोरंजन, क्योंकि वो आपका एक संस्था है, है ना, वहाँ पर आप मनोरंजन प्राप्त करते हैं। शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड, इसको आपको याद रखना है सन 1950 में। कब हुआ था? सन 1950 में, है ना। 1950 में क्या हुआ कि शारीरिक शिक्षा बोर्ड तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड की स्थापना हुई थी। अगला देखते हैं, रथ दौड़ किस प्राचीन घाटी सभ्यता में मनोरंजन का साधन था? इसके पहले भी मैं बताया हुआ था इसको, रथ दौड़, है ना, रथ दौड़ जो है ना, यहाँ पे मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया में रथ दौड़ को आप बहुत अच्छी तरीके से देख सकते हैं, क्योंकि मेसोपोटामिया में रथ दौड़ को एक मनोरंजन की तरह देखा जाता था। ठीक है, मनोरंजन संगठन के सिद्धांत हैं। कौन कौन से संगठन सिद्धांत हैं? मनोरंजन में क्या क्या होता है? बाल केंद्रित व समाज केंद्रित होता है, लोच का सिद्धांत होता है, उपलब्ध साधनों का अधिकतम प्रयोग होता है। किसमें? मनोरंजन संगठन में। ठीक है, इसका मतलब सब सही है। मनोरंजन, ग्रामीण मनोरंजन क्रियाएं हैं। ग्रामीण मनोरंजन यानी कि ग्रामीण आप लोग गांव में जो होते हैं तो उसमें क्या क्या होता है? देखिए, लघु खेल होता है, ठीक है, लोकगीत होता है, लोक जो है लोकगीत है ना, जो गीत गांव में गाया जाता है, धार्मिक उत्सव होता है और कला प्रदर्शन भी होता है। कहने का तात्पर्य ये सभी जो है ग्रामीण मनोरंजन की क्रियाएं हैं। ग्रामीण मनोरंजन को प्रभावित करने वाले कारक। अब जैसे क्या होता है, कभी-कभी जो है मनोरंजन को प्रभावित करने वाले कुछ तत्व होते हैं जो एक, एक तरह से विघ्न डालते हैं, अवरोध डालते हैं, तो उनको हम किस नाम से जानते हैं? पहली बात तो देखिए, आप कितने भी मनोरंजन के वो होंगे, है ना, लेकिन अगर आपके पास धन की कमी होगी, मान लीजिए दीपावली में आप बहुत अच्छे से जो है लुत्फ़ उठाना चाहते हैं, आनंद उठाना चाहते हैं, लेकिन क्या हो, आपके पास धन की कमी हो, पैसे ही ना हो, है ना, या फिर गांव में राजनीति का प्रवेश कर जाए। जब राजनीति प्रवेश कर जाती है गांव में ना, तो उस समय मनोरंजन प्रभावित हो जाता है। या फिर सुविधाओं का अभाव हो जाए, वहाँ पर सुविधा का अभाव हो। तो कहने का तात्पर्य इन सब कारणों से जो है ग्रामीण मनोरंजन प्रभावित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी मनोरंजन की प्राइवेट एजेंसी है? देखिए, इसके पहले हमने पढ़ा सरकारी एजेंसियां, संस्थागत, है ना, व्यावसायिक। अब यहाँ पर देखना है प्राइवेट एजेंसियां। प्राइवेट एजेंसी में जो है क्या क्या आ सकते हैं? चर्च, औद्योगिक कर्मचारी, है ना, उसके बाद खेल संघ। ये सब जो है मनोरंजन के प्राइवेट एजेंसी हैं। ये सब क्या हैं? प्राइवेट एजेंसी हैं किनके? मनोरंजन के। अगला है मनोरंजन के प्रकार। मनोरंजन, अब सिंपल सी बात है कि मनोरंजन जो है सक्रिय भी होता है, असक्रिय भी होता है, इंडोर भी होता है। यानी कि आप घर में मनोरंजन करो, बाहर करो, स्कूल में करो, कॉलेज में करो, ट्रेन में करो, चाहे बस में करो, तो आप जो है अपनी तरफ से, स्वेच्छा की तरफ से, यानी कि स्वेच्छा से आप मनोरंजन करो और कहीं पे भी कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, यानी कि सक्रिय भी होगा, असक्रिय होगा, इंडोर होगा, आउटडोर होगा। ठीक है। मनोरंजन का भाग नहीं है, मनोरंजन का भाग नहीं है। तो मनोरंजन का कौन कौन सा भाग नहीं है, इसमें देखना है हमें कि मनोरंजन का कौन सा भाग नहीं है। खेलकूद मनोरंजन का भाग है, प्रतियोगिता मनोरंजन का भाग है, उत्साहवर्धक भी मनोरंजन का भाग है, लेकिन ये जो संघर्ष है ना, इसमें से कहाँ आपको आनंद मिलेगा? आप संघर्ष कर रहे हैं, उसमें आनंद आएगा? बहुत कम ही शायद ऐसे कुछ लोग होंगे जो संघर्ष में भी आनंद लेते होंगे, लेकिन यहाँ पे मनोरंजन का भाग क्या नहीं है? संघर्ष नहीं है। कौन सी सक्रिय मनोरंजन नहीं है? यहाँ पे सक्रिय और असक्रिय मनोरंजन में अंतर बताना है कि इसमें से कौन सा सक्रिय मनोरंजन नहीं है। तो अगर देखा जाए सक्रिय मनोरंजन नहीं है देखना है, तो ये जो है शतरंज खेलना तो सक्रिय है, cricket भी सक्रिय है, टेबल टेनिस भी सक्रिय है, लेकिन आप जो है घर में बैठे हो कोने में जाके और रेडियो सुन रहे हो। क्या सुन रहे हो? रेडियो। कान में लगाए हुए हो, पड़े हुए हो एक बेड पे, हैं, चारपाई पड़े हो, पड़े पड़े जो है रेडियो सुन रहे हो, तो कहाँ से वो सक्रिय हो जाएगा? वो मनोरंजन क्या है? असक्रिय मनोरंजन के अंतर्गत आएगा।
अगला है, शारीरिक बल वाली मनोरंजन क्रियाएं हैं। शारीरिक बल वाली मनोरंजन क्रियाएं, अब शारीरिक बल चाहिए, हाँ, आप जो है बैठे बैठे शतरंज खेल लोगे, कैरम बोर्ड हो जाएगा, लूडो तो मोबाइल में ही खेल लो तो भी सही, अंगुली से ही। लेकिन अगर आपको शारीरिक क्रिया करनी पड़ेगी ना, तो जब जंप मारना पड़ेगा, दौड़ना पड़ेगा, कूदना पड़ेगा, सब सेटिंग देखनी पड़ेगी, तो वो टेबल टेनिस में, हम्म, कि ऊपर से ना निकल जाए, नीचे से ना निकल जाए, दाएं बाएं से, है ना, तो आपको पूरा फ्लेक्सिबल बना बना वहाँ पे एकदम करंट की तरह बनना पड़ेगा टेबल टेनिस में। और टेबल टेनिस किस देश की राष्ट्रीय खेल है? चाइना वालों की, चीन की, है ना। तो छोटे छोटे होते हैं, छोटा सा टेबल टेनिस, तो वो उन्हीं का है। व्यावसायिक मनोरंजन का उदाहरण नहीं है, तो जो व्यावसायिक मनोरंजन का उदाहरण नहीं है वो क्या है? सर्कस तो भाई इसमें पैसा देना पड़ेगा तो व्यवसाय हो गया उनका। संगीत कार्यक्रम क्या पता कि वहाँ पर एंट्री फीस लग रही है। सिनेमा में तो टिकट दे के अंदर आप घुसेंगे ही घुसेंगे। जो महिला संगीत क्लब है ना, ये व्यवसायिक मनोरंजन नहीं है। यहाँ भैया बैठो बजाते रहो ना, कोई ढोल ले लेगा तो कोई हारमोनियम और बजाते रहो, एकदम मस्त, एकदम मगन हो जाओ उसी में। तो यहाँ पे व्यवसायिक नहीं है, एकदम फ्री वाला है। साहित्यिक गतिविधियों में मनोरंजन गतिविधियाँ हैं। साहित्यिक गतिविधियों में मनोरंजन गतिविधियाँ ये किस प्रकार की हैं? तो ये जो है कवि सम्मेलन, आप जब देखोगे ना कवि सम्मेलन, बड़ा मज़ा आता है। <clears throat> कोई कबीर जी बैठे होते हैं, कोई है ना ऐसे ऐसे होता है जो है कभी रसखान, कोई मीराबाई का गाना गाएंगे तो कोई रसखान जी का, है ना। तो इस प्रकार से जो साहित्यिक गतिविधि मनोरंजन होता है वो कवि सम्मेलन में होता है। अक्सर आप जो है इसको जब रैलियां जाती हैं स्कूल की तरफ से संस्थागत, वहाँ पर देखते होंगे खेलकूद और मनोरंजन की जो क्रियाएं होती हैं, है ना, सांस्कृतिक कार्यक्रम में। मनोरंजन की सहगामी क्रियाओं का लक्ष्य क्या है? सहगामी जब क्रियाएं हैं उसका लक्ष्य क्या है? तो खाली समय का सदुपयोग करना है और प्रतिभाओं की खोज करना है। कैसे? आप क्लास में बैठे हुए हो, आठ दस बच्चे हैं, तो सबसे एक बार गाना, कोई कॉमेडी सुनाएगा, कोई गाना गाएगा, तो कोई जो है व्यंग्य करेगा, कोई किसी की मिमिक्री करेगा। तो इस प्रकार से जो है प्रतिभाओं की खोज की जाती है, किसके अंदर कितना क्वालिटी है। राष्ट्रीय एकता की भावना का विकास होता है, सबसे बड़ी बात यही है, क्योंकि खेल हो या फिर मनोरंजन, उसमें राष्ट्रीय एकता की भावना का विकास हो तो सबसे सुपर है। इसके लिए ये सभी सही हैं।
कॉलेज तथा विश्वविद्यालय में मनोरंजन के क्या साधन हैं? मनोरंजन के क्या साधन हैं कॉलेज और विश्वविद्यालय में? देखिए, रैलियां जाती हैं तो वहाँ पर खेलकूद प्रतियोगिता होती है, सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होगा, है ना। वहाँ पर क्या करेंगे कि वहाँ पर जो भी अतिथि लोग आते हैं तो उनके स्वागत में स्वागत गीत गाया जाएगा, बाकी और भी बहुत ज़्यादा नृत्य किए जाएंगे और एकांकी होता है, है ना, साहित्यिक क्रियाएं होती हैं वहाँ पर। तो इस प्रकार से जो ये सब कितने हैं, ये सब मनोरंजन के साधन हैं। मनोरंजन शब्द अंग्रेजी भाषा के कितने शब्दों से मिलकर बना हुआ है? तो अभी इसके पहले भी मैं बताया आपसे कि जो recreation होता है ना, है ना, रिक्रिएट करना, तो जो मनोरंजन है अंग्रेजी की जो है दस दस शब्दों से मिलकर बना हुआ है, है ना। किस शब्द, कितने शब्दों से? वो दस शब्दों से मिल, मिलकर बना हुआ है। क्या? मनोरंजन। मनोरंजन का प्रत्यक्ष सिद्धांत नहीं है, प्रत्यक्ष सिद्धांत नहीं है। प्रसन्नता का अनुभव, ये तो प्रसन्न है भाई, आप प्रसन्न हो, बड़े आज बहुत खुश लग रहे हो, क्या बात है, तुरंत आप बोल लोगे। हाँ, मानसिक तनाव से मुक्ति पा गए तो क्या होगा? आप तुरंत समझ में आ जाएगा कि हाँ ये तो बिल्कुल फ्री हैं, नहीं तो कोई तनाव में रहता तो कहा क्या बात है, बड़े मुरझे मुरझे से लग रहे हो, हाँ आप बोल दोगे। अगर आप जो है एक क्रिया द्वारा संतुष्टि कोई प्राप्त कर ले तो वो भी बड़ा अच्छा लगता है, अच्छा फील होता है। लेकिन जो आदर्श नागरिकता है ना, आदर्श नागरिकता, इसमें आप मनोरंजन का कोई प्रत्यक्ष सिद्धांत नहीं पाओगे। मनोरंजन के विभिन्न प्रकार, कौन-कौन से मनोरंजन हो सकते हैं आपकी तरह? अब आप परिवार में हो, वहाँ मनोरंजन कर लो, औपचारिक मनोरंजन कर लो, सामुदायिक और व्यावसायिक मनोरंजन भी होते हैं, सामुदायिक और व्यावसायिक, है ना, सिनेमा हो गया, ये सब जितने भी सब व्यावसायिक मनोरंजन हैं, यानी कि ये सभी क्या है, मनोरंजन के विभिन्न प्रकार हैं। मनोरंजन का महत्व है, मनोरंजन का महत्व है। तो मनोरंजन का जो महत्व है ना, मनोरंजन एक मौलिक मानवीय आवश्यकता है, जरूरत है इसकी। क्यों जरूरत है? क्योंकि जो है इसके रहते मनोरंजन के चलते एक मनुष्य जो डिप्रेशन झेलता रहता है, एक तनाव में चला जाता है, तो उसको बाहर निकालने के लिए मनोरंजन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मनोरंजन शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं, मनोरंजन शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं, ये भी सही बात है, यानी कि ये दोनों सही हैं। अगला है, मनोरंजन में खेल विधि का महत्व है। मनोरंजन में खेल विधि का महत्व क्या है? तो खेल विधि का महत्व ये है कि अगर आप जो है मनोरंजन के साथ साथ खेल खेल रहे हो तो ज्ञानात्मक विकास होगा, रुचि का विकास होगा, आत्मा ज्ञान की भावना का विकास होगा, और ये सभी, यही सभी सही है, है ना, सभी होगा।
अगला है मनोरंजन से होने वाले लाभ। आप मनोरंजन कर रहे हो, उससे आप क्या प्राप्त कर सकते हो? मनोरंजन कर रहे हो, आप क्या प्राप्त करोगे? सबसे बड़ी बात तो है संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास होगा, नैतिक व चारित्रिक गुणों का विकास होगा, अच्छी आदतें और नेतृत्व गुणों का विकास होगा। मनोरंजन से लाभ ये सभी होते हैं। ठीक है, मनोरंजन के क्षेत्र हैं, आप किस क्षेत्र में मनोरंजन कर सकते हैं, तो वो चाहे स्वास्थ्य विकास हो, अवकाश के समय का उपयोग करना हो, या फिर सामाजिक संगठनों का क्षेत्र हो, इन सभी में आप मनोरंजन के क्षेत्र का जो है आभास करेंगे, है ना। ये सभी क्या है, मनोरंजन के क्षेत्र हैं। <clears throat> मनोरंजन के उद्देश्य क्या हो सकते हैं? <clears throat> वही है सेम कि स्वास्थ्य विकास होता है, अवकाश के समय का उपयोग होता है, सामाजिक संगठन का क्षेत्र, ये सभी क्या है, इनके उद्देश्य हैं। मनोरंजन के recreation का लैटिन अर्थ क्या है? अभी हमने सबसे शुरू में बताया था आपको कि इसका लैटिन भाषा, लैटिन भाषा यहाँ पे यूज किया गया है और इसका अर्थ क्या है। री मतलब होता है पुनः, री मतलब फिर से, क्रिएशन मतलब क्रिएट मतलब क्रिएट मतलब निर्माण करने वाला, पुनः निर्माण करने वाला। तो लैटिन का अर्थ क्या हुआ? पुनः निर्माण करने वाला। ठीक है, मनोरंजन के दो शब्द मन तथा रंजन का अर्थ है मन और रंजन। इसके पहले फर्स्ट में ही ये सब आपको बता दिए थे कि मन को आनंदित करने वाली क्रिया, मन को आनंदित करने वाली क्रिया ही मनोरंजन है। ऐसी क्रिया जो मन को आनंदित करे वही क्रिया क्या है, मनोरंजन है। अगला देखते हैं मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत। जो प्रत्यक्ष सिद्धांत क्या है, जो हमें दिख जाए तो वो प्रसन्नता का अनुभव करना, आप प्रसन्नता का अनुभव करेंगे तो वो प्रत्यक्ष सिद्धांत है। क्रिया द्वारा संतुष्टि और कार्य हेतु पुनः ऊर्जा मिलना, ये सभी क्या हैं, मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत हैं। मनोरंजन के अप्रत्यक्ष सिद्धांत क्या हो सकते हैं? जैसे कि आप देखो, संतुलित विकास हो रहा है, संतुलित विकास हो रहा है, ठीक है, आदर्श नागरिकता का विकास हो रहा है, प्रजातांत्रिक गुणों का विकास हो रहा है। ये सब आप देख तो नहीं पाओगे, लेकिन ये सब हो रहे हैं उनके अंदर, किसके द्वारा? मनोरंजन के द्वारा। तो ये अप्रत्यक्ष सिद्धांत हैं, है ना। अब आगे देखते हैं मनोरंजन आनंद में निहित है। मनोरंजन आनंद में निहित है। तो इसके आनंद में निहित है क्या? समूह में शामिल होकर आनंद उठाना या फिर समूह को दूर से ही दूर से ही देखकर आनंद उठाना। जैसे कि <clears throat> एक cricket cricket खेल हो रहा है, वहाँ पर आप ग्राउंड में बैठकर आनंद उठाओ या फिर आप एक प्लेयर की तरह उसमें खेल कर आनंद उठाओ, है ना। ये सब क्या है? मनोरंजन के आनंद में निहित हैं। मनोरंजन के आधुनिक साधन क्या हैं? मनोरंजन के आधुनिक साधन क्या हैं? तो आज के समय में चाहे आप कंप्यूटर पे बैठो, चाहे मोबाइल फ़ोन लेके बैठ जाओ, डीवीडी चलाओ, वीसीडी चलाओ, ये सब जो है क्या है? मनोरंजन के आधुनिक साधन हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा तो इस समय मोबाइल फ़ोन चल रहा है, है ना। तो इस प्रकार से मनोरंजन के साधन सभी हुए। प्राचीन काल में भारतवर्ष में मनोरंजन का वर्णन किस ग्रंथों में मिलता है? मनोरंजन का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो चाहे रामायण हो और चाहे महाभारत, यहाँ दोनों कहीं लूडो खेलते मिलेंगे तो कहीं जो है गिल्ली डंडा या फिर जो है घोड़ा घुड़दौड़, है ना। तो ये सब जो है महाभारत और रामायण जो वाल्मीकि द्वारा लिखी गई थी और वेदव्यास द्वारा, तो यहाँ पे जो है आप मनोरंजन को साक्षात देख सकते हैं। मनोरंजन के अच्छे कार्यक्रम नियोजन के गुण बताइए। तो अच्छे कार्यक्रम नियोजन के गुण क्या हो सकते हैं? वो लिंग के आधार पर हों, समाज की आवश्यकता के अनुरूप हों और उद्देश्य के लक्ष्यों को प्राप्त करने वाला हो, वो ऐसा मनोरंजन अच्छे कार्यक्रम नियोजन के गुण हैं। इस प्रकार से आज 50 प्रश्नों का जो सीरीज था वो समाप्त हुआ। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे ऐसे ही बहुत सारे वीडियो को हम आपके सामने लाते रहेंगे। धन्यवाद।